इस लेक्चर में आपको सुझेगे एक नया टॉपिक है उस नया टॉपिक के साथ मैं इस लेक्चर को आगर बढ़ाता हूं मैंने पिछले लेक्चर में बहुत सारी जनकारिया आपको दिया था अब उनिफॉर्म सर्कूलर तक्रीवन यह जो आपको मोशन चैप्टर है क्लास्नाइट के लिए अब लास्ट अश्रेज में रख पहुंचे चुके हैं यह जो टॉपिक है उसका नाव है उनिफॉर्म सर्क क्या है यह है क्या इसका डिप्निशन क्या है तो जब भी कोई अबजेक्ट हमारा है वो सरकूल में मूब्स करेगा तो उसे इन्हें बोग सर्कूलर मुशन करते हैं समझ गाला तो उसे लिखा दास्ट अबजेट लिखेंगे ना फिर फिर बोड़ी मूब्स इन असर्कूलर पाथ देर इडिस क्वार तब उसे कहा है है सर्कूलर मुशन है में अगर आप से कपुषता है कि सर्कूलर मुशन क्या होता है करो तो आप उससे यहीं बात करें जब भी सखता है मुस्ट के रहा है तो इसे अम लोग सर्कूलर मुशन का नाम देते हैं ल की यहाँ कुछ जो कुछ अणा uniform circular motion uniform circular motion uniform circular motion का क्या हो जाएगा उसका definition हो जाएगा कि when an object या फिर body moves in a circular और with a uniform aspect uniform aspect constant aspect तब इसी को करते हैं call uniform uniform circular motion आपको इसी लिए मैंने पहले concept दिया सर्कूलर मोशन को क्योंकि अगर सर्कूलर सर्कूलर मोशन समझ गए तो आपका यह उनिफॉर्म सर्कूलर मोशन भी समाना असान हो जागा अगर आपको इसी लिए यह उनिफॉर्म सर्कूलर मोशन जो है वह सर्कूलर मोशन जो है वो सर्कूलर में ही मुमन करएगा लेकि एक फिक्ष्द अस्पीट से एक सब्सक्राइब कौंस्टेंट स्पीट से बाफ समझ में आ रहा है तो बोलिया हां नहीं तो ना तो हमको कैसे पति से लाकि हां है कि नहीं तो टाप कि जैवा ता भी ना एनिवेस लेट उस सी तब यहीं होता है भी फिफॉर्म सर्कूलर मोशन जैसे एक जासे जैंपल से ले कि दूसरा एक जांपल्स ले लिजे मैरी गो रॉंड यह मैरी गो रॉंड क्या हुआ तो छोटा बच्चर के लिए जब जूला आता है तो एक सेर्किल में आता है इस तकार से स्कूटर का यह फिर जो यह कार का बना हो रहा तो इस पर बच्चर लोग ऐसे बढ़ जाए रहा प्राराम से और फिर जो भी होते हैं वो घुमाते रहते हैं अश्यलम सरकिल में घूंते रहता है तो यह जांपल है मेरी गो रॉंड यानि की जूला जो गोल्ड चक्ली में घुमा और सीडी प्लेयर तो जानते ही हो जी पहले कि जमान में आप तो डी संदीना के टीवी आ ग तो वही एक जोंपल आता है सर्कुलर मोशन तो जाओ उसना कग्गें दोनों जो लिखाओ हो सर्कुलर मोशन चाहीं तो इजाए गार इजाना कर लोग कोड़ दोनों का सीडी पिंड दीना तो इनिफार्म सल्कुलर मोशन इजिड क्या हो तक भाता दून श्यून्पल में द यजिसार आजीन टाइन टाइन जाएन, टाइन, टाइन टांट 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 उदण टाइन वर आसमें टांट का ला टो पाडिय Nikki जो भी हमारा बोड़ी है वो मुव्मेंट कर रहा है यानि की वो मोशन में है तो इसके लिए कुछ निमने लिखी तिर्ट राक है कि कैसा कैसा मोग करेगा तो कुछ है उसे लिखा दो तो लिखे में या जो भी सांथ मोली दिफरेंट या दिफरेंट टाइप आपफ़ द्रैक्स वैद्ट वोग युग मुविंग भडी रहा है या फिर अबज़क का यह बात के कहीं है जैसे पहला में हमारा एक अस्कॉयर ट्रैक हो सकता है आस्कॉयर ट्रैक हो सकता है दूसरा हो सकता है हेक्सा गोनल ट्रैक हो सकता है हेक्सा गोनल ट्रैक हो सकता है तो लिखेंगे हेक्सा गोनल ट्रैक हाना किसरे में हो सकता है उक्टागोनर ट्रैक और फाइनली हमारा सर्कूलर ट्रैक इतनी सारी ट्रैक हो सकता है यहां की रास्ता हो सकता है किसी भी मुविंग बडी के लिए किसी भी मुहीं ऑब्जेक्ट के लिए बास समय में आ रहे हैं तो बोलिया हां नहीं तो ना क्योंकि मैं दोहीं तरह की तुम बाते कर रहता हूं है तो ना कहा लेका है यहां है कि इतना अच्छा से तुझे बता रहा है इन्हेंगे लिए लेट सी तो फर्सरे पूल आंडिस्कूर्सिंगावा इस कितनी सारी ट्रैक हुआ अब आपको बारी बारी चैनी यह स्कूरण की आपको जोंगा तो अपको डिपनीशन और लिखा दिया है ताकि अच्छे से जान लीजिए कोई कन्फूजर नहीं हुँँ चाहिए, इतने सारी बातों को अपनोट करहें, फिर मैं आयो का प्रकिरिया चालू करहें, तो लिखो यह से, नाउ, भी विल डिस्क्राइब वाट, दाफस्ट वन, ट्रैक इस दाट, अस्क्वायर ट्रैक, अस्क्वायर ट्रैक के बारे में नामते हैं, है न जी, तो अस्क्वायर ट्रैक में क्या होजा है यह हमारा, तो देखिए, जो हमारा ट्रैक रहाएगा, वो कुछ इस प्रगाप से रहागा, a, b and c, और यह d, होजाएगे, ना, तो इस आस्क्रार ट्रैक, इस प्रकार से आहे, कितना साइट है, फोर साइट है, यहाद है, यहाले कि यह जाब है आँमारा अबजेट यहां से चालेगा, तो यहां तक तो बेन हम सिरा ट्रैक आई, अस्टेर चालेगा, इस दाएगा, य यहां के बार direction CHANGE होगी दो दो नहु से होता है इसते दिखाता हूं यह लोगा यहां इसदो में पर जएना और यह बेस कुछ आ है ऐसा ही तो होता है तो यह साल जा रहा है तो सौफ है इछ दीरचला गया नौर्थ डेर्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् डीरेक्शन ऑब्जेक्ट का जो भी मूव कर रहा है अस्कुलेट्रैक में समझ गये तो लिखांगे इसी बाद को लिखांगे सिन्स एंद आसक्वार्ट्रैक स्क्वाय ट्राक हाने पूर साइट्स हाने फूर साइट्स उसके पास four sides है, four sides है, therefore, a body moving in air, on a square track, on a square track, will change, their direction, how many times, to four times, इसलिए, a square के पास four track है, तो जब भी कोई object score में जाएगा, तो चाहर बार अपने direction को चाहिए जालेगा, वहीं बाक्ते मेंने लिख आया है, समझ कहा ना, दूसरा आता है, hexagonal track, number two, and that is hexagonal track, hexagonal track, hexagonal track कुछ इस परकार से होते हैं, इस तरफ चलेगा, इस तरफ चलेगा, इस तरफ चलेगा, फिर D तक से में आएगा, फिर D से देशी में आगे बड़ाएगा, इसका direction change हो जागा, फिर E तक से में आएगा, straight line जागा, फिर E के आगे जाएगा, तो इसका direction change हो जागा, तो चीज़ प्रेकर से थिरेब तक एस्टेट राएगा एपके आगा जाएगा तो इसका डिरेक्शन चेंज होगा यानि कि डिरेक्शन चेंज होगा तो कोई ही अब्जेट जो हेक्शागोनल ट्रैक पर पाथ पर चल रहा होगा समझ गई तो यहीं बात को लिखा आज़ा तो जिवा आदेगका पॉऽत होगा लिए और बादने सन्पके आपैश्न एक साफ, एक सागनल ट्राक, हविग छिछ साइ, छे साइ है लिगने देरफो, therefore a body moving on a hexagonal attack will change will change there direction how many times six times direction समझ गया ना? हाँ सब समझ गया तो यह दो complete हुआ दो और मच गया octagonal track and finally circular track जिसका इंतिजार है तो इन दोनो track को note किजिए और side of figure भी दर्चा लिजिए यह भी दर्चा लिजिए ताकि आसलान रहा कि कौन सा डिरेक्शन नहीं जा रहा तो लिखा लिखा इन इस आरी बात हमको माने आपको काफी डिटेल नहीं बता है लिखा अब इस अब इस आरी बिल डिसके आरी अब अक्त लिखाए अब अब इसके अब पड़ा इसके आपकोनल ट्रेक आंप अब आपकोनल ट्रेक्ट के बार बेदें तो सबसे पहले बिकनि यहां से आसेफ, फिर हहां द्रहसे आसेफ, यहां से आसेफ, फिर यहां से आसेफ अधिकन की खीना यह दिया फिर यहां से आसे outright कि बिशिच्छें सब समस्य इम्चे है तो यह आपका अप्टा गॉनल ट्रैक हो गया है नाम देदेंगे ए बी सी दी ए एफ जी एच अप्टा गॉनल ट्रैक है है क्यों चुँख इसके पास आठ साइड है याने की एट साइड है नहीं बार्म सब्सक्राइब यहां से पॉंटिंग करता हूं वान टू थी फॉर फा तो देखू ए अप्टा गॉनल ट्रैक है एट साइड इसलिए जो कोई आमारा मुविंग बोड़ी है वो अगर अप्टा गॉनल ट्रैक क्यों पर रन करता हूं दोडता है ताम उसे अपना जो डिरेक्शन है वो आठ बार चेंज करना होगा एट टाइंक्स तो लिखेंगे एट अप्टा बनल है लिके या या अप्टा मोन ट्रैक है जया हैंगे वोड़ी है अखेंगे शंगे लिखेंगे तो लिखेंगे या एट साइट हैस करपादा है Therefore, a body moving on an orthogonal track will change, वो क्या करेगा? तो चेंज कर देगा, क्या? तो देयर डिरेक्शन, तो how many times? तो लिखे में, 8 times, चेंज देयर डिरेक्शन, 8 times, यानि 8 बार, वो अपना चेंज देयर डिरेक्शन हा, उसको बदाल जाएगा, पर यह object जब octagonal track पर इचलाएगा, ठीक है, यहाँ से चलाएगा, तो A से लिखे के B तक तो उससे नहीं जाएगा, स्टेटलाएगा, कि B से C जाएगा, तो कुछी से परकासर, तो C से आगे कर रहेगा, हाँ मैं टाम्स, एट टाम्स, जी हाँ, तो अपर यह आपकर गुना track का भी concept पिलर होता है, अब बात कर लें, circular track का, यानि कि नामर 4, that is circular track, किसी circular track के बार में आब बात करें, circular track है, इसका मतलब है, कि यह circular में क्या कर रहेगा, moving कर रहेगा, देखो तो जी, इसका तो कोई अपना एक direction नहीं है, हाँ ना, इसके पास तो infinite number of sides है और direction हुए, लिखेंगे, since, इस circular track है, या फिर इसके पास कोई side नहीं है, है infinite sides, या फिर infinite sides, therefore, a body, इसलिए, a body moving, on a circular track, क्या होगा, विल छेंज, वो चेंगर, विल चेंग दिर दिर देर दिर देर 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 डेरेक्शन इन फाइनाइट नमबर अप्टें यानि कि पूरा एदम आन गीना बार डेरेक्शन चेंड करेगा जब्धी कोई अब्जेक्ट हमारा सेर्किल में मूव करता है तो तो यहां का कंसेप्ट पूरा देर दिया मैंने के लिए दिया समझ गया ना शबीर समझ गय अब देखो इतनी सारी बातों के लिखो चलब दिखो फिर आगे कुछ बताते हैं अब बचा कुछ आए उसको आप नोट में लिखाया जाएगा और नोट में आपको समझाते हैं कि क्या इंप्वर्टेंट कुछ बात है जो बताना चाहा है मैं आपसे शेयर करना चाहाँ द लेखो जब भी कोई हमारा ओबचेक्ट सेंटीर कोथ में मूव करता है जो इसका डिरेक्शन हाँ वह कॉंटिनुवसली चेंजिंग होते रहा है कॉंटिनुवसली चेंजिए तो चुकि डिरेक्शन चेंज हो रहा है जी इसलिए जो ओम आरा कहला है अब आक्सलेरेटेर कुला मैं लिखान है कि वेन थे बोली इस मुविंग और सब्सक्राइब का दें तब क्या होता है दें इस डिरेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट कि फिरेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् एन ओ एन यू ओ एस एलोगा है कॉंट्री निवसली कॉंट्टिनिवसली चेंज करता रहा उसका डिरेक्शन समझ गें समझें अगर कोई भी ऑब्जेक्ट का डिरेक्शन चेंज हो रहा लेकिन आ स्पीड जो है वो फिक्ष्ट है लेकिन मुव कर रहा सर्कूलर पात में तब भी हम उसको कहा है कि आक्सलेरेक्टर मोशन तो लिखे लिखा दागा कि हैं ए बोड़ी इज इज मुविंग अन ए सर्कूलर पाथ जैन इज मुशन इज क्या कहा है कि असको मुशन गो भी हम एज खाल एक्सलेरेक्टर एक्सल्ठरेरेक्टर एक्सलेरेक्टर पात मिशन गोड में न कि याद रहे आपको यह भी का सकता है कि ठीक है सर्कूलर पाथ पर ट्रवलिंग का रहा है उसका डिलिक्षन चेंज वह लेकिन स्पीड रहा है तब अब देखो आगे बताता हूं नोट में दुसरी बात है नोट में लिखागा कि सपोईज डाट कोई एक लड़का है जी जो क्या कर रहा है कि एक अस्टोन को बांध करके यह अस्टोन है हमाँ इस तो इस प्रकासट तो यह अब जब इधार आएगा इसका डिलेक्षन कुछी स्परकास दागा यान कि इस्ट कीवड़ फिर यहाँ आएगा फिर यहां से डिलेक्षन बदल दागा वह अधुआ साउथ इसके कोना में जब इधर आया तो यहां पर यहां पर अगर कोई एक लड़का है जो इसको एक धागा से बांद करके क्या कर रहा है यह भूमा रहा तो यह सेंदर में घुमेंगा कुछ इस परकार से इस स्टोन को बांद करके एक थ्रेट की मदद से इस परकार से भूमाया जा रहा है है एक द़ागा बांद लिये हैं और उसको घुमा रहा है तो जोगी मैं इसी में घुमें रहा हूं उससे करों यह फौर्स से घुमता है यहां पर जो पॉरस लगा करके से स्टोर्ण को भूमा ज्यां सर रूला पात मिंः उसी पर्ष का नाम है सेंट्री बीटर पॉर्स समझेर नधि तो लिए हैं सेंट्री पीटर पॉरस के बार में या फिर यूँ काऊं तो आपको सेंट्रीपीटर फोर्स नहीं समझाना चाह रहा हूँ सेंट्रीपीटर फोर्स तो लिखें है कि वेन अब्जेक्ट या फिर आसे लिखो the force which is required which is required required आपकर आपकर जरूरी है या फिर जरूरत है which is required which is required in order to in order to to make an object move in a circular path ताप कहेंगे जी कि दिर्ण इटिस कोल्ड सेंट्रीपीटर फोर्स और इसी टाप का फोर्स को हैं हम लोग नाम देता हैं और वो नाम है सेंट्रीपीटर फोर्स को कॉंसेट्ट किलियर होता है चलिया रशी बात है कि क्या होता है तो आप उससे बता दीज़ेगा अब यूनिफॉर्म सर्कूलर मोशन में हर एक चिद्माने कभार कर लिया है अब कुछ एक्जॉंपर्स देखेंगे यूनिफॉर्म सर्कूलर मोशन का तो इससे नोट करेगा इससे लिखागा हमारा कौनसेप्ट जो है वह और अच्छो तरीके से किलियर बजाते समझ गया जी तो नोगो लैट सी तो लिखेंगे कर दो और दी जैंपल्स और दी जैंपल्स और किसका है तो इन फॉर्म सेर्कुलर मोशन का कुछ नहीं लिखे दिक जैंपल्स जैसे जो हमारा सेटेलाइट होता है वह क्या होता है सैटेलाइट का मूइमेंट होगा हमारे अर्थ के चालड़ित यह अर्थ है तो सेलाइट करेगा जस्ष्द इस एक पिक्स जश्दाइक और इंट में समझ गाना इस सर्कूलर पाथ तो वह कारता है दो लिखेंगे पहदा जाब आजो समय। कि दर मुणमेट ओफ आफ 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 आफिकिल से लाइप से लाइप एरॉंड दी अर्थ यानिकी आफ के चारह ओद जो हमारा सेटलाइप लाइप लॉंड लॉंड लॉन्ज किया जाता है वो मुभमेंट करता है तो एक सब्सक्राइब करता है बात समझ में और यह एक सब्सक्राइब करता है अ have a नेक्स स्ब्सक्राइब नहीं ये इस आए लख वह दम गोम ता वह इस मत तो साल कुला त्रक में भूमता है मून घुमेगा आर्थ के चारू तो वो भी लिखे दें लिखे हैं कि सीधे लिख दें क्या लिख दें दा मुवमेंट ओफ मून एरॉंड दा आर्थ एरॉंड दा आर्थ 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 एक्जिबीट्स एक्जिबीट्स करता है किसी सब्सक्राइब तो यूनिफॉर्म सर्कूलर मोशन कोई पुछा कि ऐसा क्यों बोल रहा है तो कह दिजाए विकॉज मून इजिदा नेचरल सेटलाइब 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 आफ देखलाइब देखलाइब जरासा सेटलाइब के सेटलाइब के स्पेडिंग एक और चेकर ने जिए मैंने ख्राव सेटलाइब यह जो भी हो तो जो हमारा सेटलाइब हो कुछ इसी प्रकार से होता है का मैं मैं होएक मैं यौह मैं तो जो मून है जो हीनिसा करेगा की जिर हाँ है की जो हमारा की नहीं नहीं बर बसंतर चारो चक्कर लगाता है और गूंता होगा और कैसा मोशन में मुव्में ना बाथ समय में आ रहाएं तो बोलिये हम हां तो सर्कुलर शॉचिंग कह लाएं तो लिखें हैं तीसरी बात दा मूवमेंट ओफ of earth around the sun insert in uniform circular motion वो भी uniform circular motion next क्या हो जाएगा next हो जाएगा जो ही हमारा अथलीट है या फिर साइकलिस्ट जो साइकल चलाने के लिए बहुत सोखें है वो रेसिंग राता था एक ग्राउन में इस प्रकार से सर्कूलर ट्रैक पर मुवमेंट करता है तो वो भी इनिफार्म circular motion का लागा तुसे भी लिखें तो लिखेंगें कि एन आथेलीट या फिर साइकलिस्ट इसे क्यों छोड़ाँ इसे भी घसीटले आथेलीट या फिर साइकलिस्ट moving on a circular circular path का लिए फिर साइकलर ट्रैक विद एर तो कासरी तो विद एक कॉंस्टन आथेलीट इसे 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 इनिफॉर्म सर्कूलर मोशन वात समझ में आ रहे हैं तब बोरिये हैं वहीं सर्कूलर मोशन ही डिनोट करता है या फिर यूं कहूं कि दर साथा समझ गर अगरा बात है लिखाने वाली बात यह है कि जैसे मान लेजिए हमारे पास क्या है यह अथेलीट तो हुए गया यह फिर यूं कहूं कि सपोस्थ दाथ कि दा मूमेंट ऑफ अर्टिपिशल से टेला है यह फिर यह फिर एक एस इडी प्लेयर वालों तो बता दिया था ना कि जो मारा सीडी प्लेयर है वो कैसे गुमता देखो यह वी जांपर हो जाए घड़ी जी जो हमारा बाच है उसको में सेकेंड का जो नीडिल है जास लाइक दिश्थ देखिए दिखार है दीख़ा आरा दिखराँ तो जो हमारा सेकेंड नीडिल है वो एक्दम सार्किल में मूँव कर रहा है नहीं देखो ना तो इसे भी लिखें कि भी तो इनिफॉर्म सेर्कूलर मोशन को एक्जिबेट्स कर रहा है तो लिखें मैं लिखेंगु आर कर राकशे अडे जार छॉडर है लिखेंग। लिखेंग लिखेंगे मैं लिखेंग। और एक सर्कूलर क्या है वारा सर्कूलर डाइड ऑफ बाच एग्जिवीट्स यूनिफॉर्म सर्कूलर मोशन तो यह जो है हमारा उनिफॉर्म सर्कूलर मोशन को डिनोट करता है याद कि द्रस आता है तो इतनी सारे इजम करें करें कैसे कैसे निकालेंगे समझ गया इस प्रस्म को स्युर्व करें गोंगे सबस्सेया तो यस सारी बातों ए नौटोन क्राइं नगे 800 गो हमारा युनीफॉर्म सभादा को मोमेंट कर रहा है वह आकिकर प्रकास को सो किस्क प्रकार से जो मुनिटंट है वो कम घांड आ और उसका स्पीड और कैसे कले कड़으रा तो देखिए सर्कूलार मुष्ण में नकर यानिज़स में जाज लाइक दिसंट जा सब्सक्द रहरा एम अंच यह क्या हो जागा При तो इसके बारा में बता है तो यहीं करना कि लिए हो सकता है इस जब भी कोई हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो अगर सर्कूलर मोशन कर रहा है तो डिस्टन्स जो है ně कितना कभ़ करेगा तो यह जो सर्केल है सेटी का सर्कॉंफ्रेंज के बराबर डिस्टन bringen जी को बैठ्तेवे है यहां संता है और यहां चलता है चलता चलता यहां आज़ता तो वह कितना डिस्टन्स कभर किया सपते हैं इस चेयर के बराबर उसका डिस्टन्स जो एक रोन अमारा है सरक्ल का समझें सरक्मफरेंस होता है कि दे लेंफ अब दस था वहीं हमारा सरक्मफरेंस होता है समझ गया तो इसी बात को लिखा जाए कि वें एड और आब जे ट्राबल लिके या फिन मुविंग। मुविंग ओन ए सर्कूलर पाथ। लिए दिस्टन्स कवर्ड वाड़। जो बोड़ी के द्वारा कवर किया गया है, इस गीवें वाई, इस गीवें वाई दसार काम्फरेंस। सरकूंफरेंस ओफ दी सर्कूल जो भी सर्कूल है, उस सर्कूल का सर्कूंफरेंस के बरावार हुआ। ठीक हाना, अगर हम लोग काते हैं, सपोज और बीदर रेडियस अफ दिस सर्कूल, कोई एक सर्कूल का और जायब रेडियस है, तब क्या होगा, दिन सर्कूंफरेंस, और अगर कोई ट्रैवल किया है, सर्कूलर ट्रैक पर, यहां से चलता है, और चलता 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 यहीं पर आवाँ आता है, तो जो डिस्टेंस कभार किया, इस से पता लगा ने, और यहीं तो दिया हुए रागा ना, कि यहां से यहां आए में कितना टैम लगा, तो जो डिस्टेंस, अजो अस्पीड और डिस्टेंस अपान में टैम होता, होता है न, तो डिस्टेंस पता चलतने लगा, तो इतना वाइ küो पता चलतने है, तो लिखेंहें इसलिए, इसलिए वेलोसिटी वराब यह फिर यूंग कहूं कि स्पीड वराब तू पाई यार अपॉनमेंट टी यह दर जब भी हमारा कोई ऑब्जेक्ट जो है वो मोशन करेगा तो उसका जो स्पीड निकालेंगे तो सरकंफरेंस वाई टाइम करें क्योंकि सब्सक्राइब होता और यह अब आपको यह कंप्लीट होता है हरे तरह से एक लाश्ट चीज़ करेंगे वह एक छोटा सा कोस्टन से बनाते हैं ताकि आपको जो यह फर्मूला भी है जो किलियर हो इस लेक्ट्चर के लास्ट हो जाएगा एक कोस्टन करने का बाद तो इसे लिखोगे नोट करोगे इस कोस्टन को शोल करते हैं ताकि आपका जो कॉंसेप्ट है वो और क्लियर हो जाए नोग प्रोड़म लेड़ाशी तो देखिए एक साइकलिस्ट बोज एरांड एरांड अंस इवरी तो मिनुट्स इप्डर रेडियस अब दस अर्ड़ एक सार्कूलर ट्रैक है ठीक है जिसका रेडियस अर्वर दिया हुआ है एक साइपाँच मिन्टर एक साइपांच मिन्टर ठीक है अब काता है कि एक रोंड मारता है, यहां से अगर चालना सुरू करता है, और फिर यहां आता है, तो एक रोंड लगाने में, उसको जा टाइम लगता है, वो दो मिनिट लगता है, एक सो पांच मीटर का रेडियस है, और यहां से चलता है, फिर यहां आ लाता है, तो दो मिनिट लगता है, उसका स्पीड निकाले तो सब्सक्राइब करें सबसे पहले लिखिए गीवन आपका क्या है तो डिस्टेंस दिया हुआ है डिस्टेंस कैसे निकालते हैं तो सरक्वरेंस निकाले टू पाई आर तो देखो तो पाई का भाई दिया हुआ 22 वाटा और दिया हुआ एक सो पाँच हासर दिया हुआ त्व इन्टू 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 1 05 by 7 यहीं हो जागा एतना मिटर हमारा यह दिस्टेंस निकाल दिया अब देखिए हमारा टाइम दिया हुआ है 2 मीटर 2 मिनट लिखेंगे आइन आइन टान इस इकल टू टू मिनट तो दू पूना साथ करूं इतना सेकंड नहीं हो जागा यहीं की 120 सेकंड आप जानते हैं उनको सब्सक्राइब आप जानते हैं कि जो हमारा टाइम है वो सेकंड है बदा बदर चका क्यों किस्पीड का अी सीट मेद होता है, मिटार पर सेकने, है cuz आशी को बाले, और इसको मेधेटर में बदाले शन का फिरफा बंटाइग्पंख। आब स्पीड का फ्रंवुला पता है cast बारनों डिस्टंस अपन में का था यही होता है तो देखो वो डिस्टंस कितना है तो टू इंटू 22 इंटू 1 0 5 by 7 और ताइम निकला एक्सवीज तो आजी ना मार्दैना सब्सक्राइब अब देखो ना कट जाएगा क्या देखो काड़ जो इस साथ से कट जाएगा यह 30 हो जाएगा तो यह 11 हो जाएगा तो यह साथ से 105 करता है क्या एक बार में 7 तो यह 3 तो साथ सब्सक्राइब थार्टी फाइब यान की पंदर सदे 105 होता है यानिकि 15 टेम्स यह कैंसील हो गया यह 7 से तो आग गुना कर दो क्यों गया है तो यह 2 टो टों सदेब लाइव जाए फाइब ऑब्सकेम्स और सिकंड यानिकी 5 हो जाएगे 5.5 निटर पर सिकंड आपका क्या हो गया यह अंसर हो जाए लिए तो 5.5 मिटर पर सब्सक्राइब तो इस आपका आपका हो गया और जितना ही आपका मोशन में टॉपिक था कॉस्टन्स था मैंने हर एक चीज को कंप्लीट कर दिया यह चाप्टर पूर्ण रूप से समाप तो होता है कुछ भी नहीं कि जो छोड़ा हो मैं कुछ इंप्वर्टन को सब्सक्राइब कर दिया जागा नहीं तो मुझे नहीं लगता कि कुछ भी करवाने के जुरूत है कुछ बच्चा कुछ बगर हम नहीं तो आप कुछ से कर सकते हैं बागी मैं इस लेक्टर को समप करता हूं मिलें नहीं जाप्तर के साथ कुछ नहीं लेक्टर के साथ नहीं अदाज मत अब तक कर लिए मुस्कुराते रहे हसते रहे ठीक है ना अस्ते रहना जास्त लाइक मैं कसे हसते रहता हूं जास्लाइक भीष